बॉलिबूड एक्टर रिशी कपूर बिदे चार महिनों से निवार्क में अपना इलाज खरवा रहा है रिशी कपूर को क्या हुआ है? इस बात को तो कोई जनकारी सामने नहीं आई है लेकिन इतना जरूर है कि उनकी तबियत खराब है जिसका इलाज करवाने वह साथ समंदर पार गए है वहें अब रिशी कपूर की स्यहत से जुड़ा नया खुलासा हुआ है या खुलासा किसी और नहीं बलकि रिशी कपूर ने खूद किया है एक टीवी चनल से बात करते हैं उन्हें बताया कि रिशी कपूर ने कहां मेरा इलाज चल रहा है उमीद है कि मैं जल्दी ठीक हो जाऊंगा भगवान के किरिपा से मैं जल्दी लोटूँगा यह एक लंबी और धीमी प्रक्रिया है इसके लिए सब्द करना पड़ेगा लेकिन मैं इसमें माहिर नहीं हूँ इस वक्त फिल्मों के बारे में बिल्कुल भी सोच नहीं रहा हूँ बस आराम कर रहा हूँ और अपने आपको डिफ्रेज कर रहा हूँ मेडिया रिपोर्टर की माने तो रिशी कपूर अप्रेल तक भारत वापस लोट सकते हैं रिशी कपूर से जुड़ी यह खबर बेसक उनके फैंस के लिए खुश खबरी की है निवार्क के इलाज के दोरान रिशी कपूर की कई तस्बीर आये थी जिसमें वह बिमार नजर आये थे ऐसे में रिशी कपूर के वतन वापसी की खबर उनके फैंस के लिए शुकून भरी जरूर है रिशी कपूर के साथ उनकी पतनी और वेटरन एक्टरस निट्यू कपूर जो बीते तीन महिनों से रिशी के साथ निवार्क में ही है रिशी कपूर ने परिवार के साथ नए साल का ज़स्न भी मनाया था रिदिमा कपूर ने सोशल मीडिया पर New Year Celebration की तस्बीरे सेयर की थी इन तस्बीरों में कपूर खांदान के अलावा आलिया भी मस्ती करती हुई दिखाई दी एक तस्बीर ने रिदिमा नितु कपूर भरत सानी रर्मीर और आलिया हैपी निवी यर लिखा फ्रेम पकड़े हुए दिखाई दिये थे तो वहीं दूसरी तरब इसी फ्रेम में रिशी कपूर भी नजर आये थे आपको बता दे कि रिशी कपूर ने खुद सोशल मीडिया पर अपनी खराब तबियत की जनकारी दी थी इसके बाद से कुछ लोग सोशल मीडिया पर दावा करने लगे कि उन्हें के इंसर हुआ है जो थर्ड इस्टेज पर पहुँच गया हलाकि इन खबरों को सुनका रिशी कपूर ने रर्धिर कपूर गुश्चा हुए और इस खबरों के मात अफवाह बताया रर्धिर कपूर नेके इन्टरवू में कहा कि अभी रिशी के टेस्ट होने बाकी हैं हमेरी भी नहीं पपता कि रिशी को देश्च का हूआ है करहां देजी और अफोot abrir result आएगा हम ज़रूर आपको चामदारी देंगे निवist room से film अड़ा के दूम झाल